Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को जैव विविधता के हॉट स्पॉट बताएंगे, अर्थात hotspots ऑफ biodiversity के बारे में बात करेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए। चलिए शुरू करते हैं। पहले ये जान लेते हैं कि हॉट स्पॉट क्या होते हैं। तो सभी स्थानों पर या क्षेत्रों पर जीव जंतु समान रूप से वितरित नहीं होते हैं। मतलब ये हुआ कि जिस प्रकार से सभी जगहों के जीव बराबर नहीं होते हैं, मतलब कहीं ज़्यादा हैं तो कहीं कम होते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से जैव विविधता अथवा biodiversity भी एक समान नहीं होती है। जैव विविधता अथवा biodiversity का अर्थ है जैविक संगठन के विभिन्न स्तरों पर पाई जाने वाली विभिन्नता को ही जैव विविधता अथवा biodiversity कहा जाता है। अब संगठन के विभिन्न स्तरों का मतलब क्या है? तो संगठन के विभिन्न स्तर जैसे आनुवंशिक विविधता है, जातीय विविधता है, पारिस्थितिक विविधता है, ये संगठन के विभिन्न स्तर होते हैं। तो संसार के कुछ भागों में अनेक प्रकार के जीवों की बहुलता होती है, यानी बहुत से ऐसे भाग होते हैं जहाँ पर अनेक प्रकार के जीव पाए जाते हैं अधिक संख्या में, और कुछ क्षेत्रों में जीवों तथा जीव जातियों की संख्या बहुत कम होती है, लेकिन कुछ ऐसे क्षेत्र होते हैं जहाँ पर जीव और जा-, जीव जातियों की संख्या कम होती है। जिन क्षेत्रों या प्रदेशों में जीव जातियों की संख्या बहुत अधिक होती है उन्हें मैगाडाइवर्सिटी जोन कहा जाता है। तो मैगाडाइवर्सिटी जोन क्या है? जिन क्षेत्रों या प्रदेशों में जीव जातियों की संख्या बहुत अधिक होती है उन्हें ही मैगाडाइवर्सिटी जोन कहते हैं। तो भारत एक मैगाडाइवर्सिटी जोन है। भारत क्या है? एक मैगाडाइवर्सिटी जोन है, क्योंकि इसमें विश्व के 8% जीव जातियां पाई जाती हैं। भारत में विश्व की 8% जीव जातियां पाई जाती हैं, जबकि इसका क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का केवल 2.4% है, यानी पूरे विश्व के क्षेत्रफल का केवल 2.4% क्षेत्रफल है, लेकिन विश्व की 8% जीव जातियां इसमें पाई जाती हैं। इसीलिए भारत को मैगाडाइवर्सिटी जोन कहा जाता है। और मैगाडाइवर्सिटी जोन होगा क्या? तो जिन क्षेत्रों या प्रदेशों में जीव जातियों की संख्या बहुत अधिक होती है उन्हें ही मैगाडाइवर्सिटी जोन बोला जाता है। Norman Mayr ने सन 1988 में हॉट स्पॉट की संकल्पना प्रस्तुत की थी। Norman Mayr ने 1988 में हॉट स्पॉट की संकल्पना प्रस्तुत की। हॉट स्पॉट संसार में मैगाडाइवर्सिटी वाले वह क्षेत्र हैं जहां जंतु व पादपों की जातियां बहुत बड़ी संख्या में पाई जाती है। यानी हॉट स्पॉट क्या हैं? संसार में मैगाडाइवर्सिटी वाले वह क्षेत्र जहां जंतु और पादपों की जातियां बहुत बड़ी संख्या में पाई जाती हैं, अधिक संख्या में पाई जाती हैं, किंतु उनके विनाश की बड़ी संभावना है और उनके संरक्षण की तुरंत आवश्यकता है। लेकिन बड़ी संख्या में तो हैं, लेकिन उनके विनाश की संभावनाएं बढ़ रही हैं, इसलिए उनके संरक्षण की, उनको सुरक्षित करने की ज़रूरत है। तो चलिए अब जानते हैं कि जैव विविधता के हॉट स्पॉट को निर्धारित करने का आधार क्या है। तो दो लक्षणों के आधार पर हॉट स्पॉट निर्धारित किए गए हैं। जैव विविधता के जो हॉट स्पॉट हैं इनको निर्धारित किया गया किन लक्षणों के आधार पर? तो दो लक्षणों के आधार पर। वे दो लक्षण हैं, पहला है एक क्षेत्र में पाई जाने वाली जीव जातियों की संख्या तथा उसमें पादप व जंतुओं की स्थानिक जातियों की संख्या। एक क्षेत्र में पाई जाने वाली जो जीव जातियों की संख्या है वो, और उसमें पादप और जंतुओं की स्थानिक जो स्थानीय संख्या है जातियों की वो। और दूसरा है आवास नष्ट होने के कारण वन्य जीवों की जातियों के विलुप्त होने की संभावना है, क्योंकि उनके घर नहीं रह गए हैं, आवास नहीं है जहाँ पर वो रहते हैं, तो इसी कारण से वन्य जीव यानी वन के जीव जो जंगल में पाए जाते हैं वे जीव, उनके जातियों की विलुप्त होने की संभावनाएं बढ़ गई हैं। तो आपको बताते चलें कि संसार में कुल 25 हॉट स्पॉट निर्धारित किए गए हैं। पूरे संसार में कुल 25 हॉट स्पॉट निर्धारित किए गए हैं। ये संसार के कुल स्थल क्षेत्र के जो स्थल है उस क्षेत्र के 1.4% भाग में स्थित हैं। इन क्षेत्रों में विश्व की 20% मानव जनसंख्या रहती है। जो ये क्षेत्र हैं इसमें पूरे विश्व की 20% मानव जनसंख्या रहती है। अतः मनुष्य इन स्थानों के जैविक विविधता स्रोतों को नष्ट करने के लिए उत्तरदायी, क्योंकि 20% जनसंख्या रहती है, इसलिए मनुष्य जो है इन स्थानों के जैविक विविधता स्रोत जो हैं उनको नष्ट करने के लिए उत्तरदायी है, यानी मनुष्य ही उन जैविक विविधता स्रोतों को नष्ट करता है। चलिए अब जानते हैं कि भारत में हॉट स्पॉट कौन से हैं। Hotspot in India, तो संसार के ट्रॉपिकल प्रदेश में सबसे अधिक अर्थात 16 हॉट स्पॉट हैं। जो संसार का ट्रॉपिकल प्रदेश है वहाँ पर सबसे अधिक हॉट स्पॉट हैं, कितने? 16। भारत में केवल 2 हॉट स्पॉट हैं। भारत में कितने हॉट स्पॉट हैं? केवल 2 हैं। पहला पूर्वी हिमालयन हॉटस्पॉट और दूसरा paschimi ghat हॉटस्पॉट। पहला क्या है? पूर्वी हिमालयन हॉटस्पॉट और दूसरा paschimi ghat हॉटस्पॉट। चलिए अब पहले को जान लेते हैं। पहला है पूर्वी हिमालयन हॉटस्पॉट यानी ईस्टर्न हिमालयन हॉटस्पॉट। तो यह भारत के उत्तरी व पूर्वी भाग में स्थित है। जो पूर्वी हिमालयन हॉटस्पॉट है यह भारत के उत्तरी और पूर्वी भाग में स्थित है। इसमें कौन-कौन से आते हैं? आसाम, नेपाल, सिक्किम तथा भूटान सम्मिलित हैं। इस हॉटस्पॉट के अंतर्गत आसाम, नेपाल, सिक्किम, भूटान आदि आते हैं और इसमें शीतोष्ण जंगल पाए जाते हैं, यानी टेम्परेट फॉरेस्ट्स पाए जाते हैं, जो ठंडे वाले होते हैं वो पाए जाते हैं।
इस क्षेत्र में बहुत सी गहरी व अलग थलग पड़ी घाटियाँ होती हैं, यानी ये जो क्षेत्र है पूरा, इस क्षेत्र में गहरी गहरी सी घाटियाँ पाई जाती हैं, अलग थलग पड़ी हुई घाटियाँ पाई जाती हैं। इसी कारण इस क्षेत्र में पादपों की बहुत सी स्थानिक जातियाँ पाई जाती हैं। अब इसीलिए क्या होता है कि यहाँ पर जो पौधे होते हैं वो स्थानीय जातियाँ पादपों की वहाँ पर बहुत सी पाई जाती हैं। इस क्षेत्र को पुष्पी पादपों की कई नई जातियों के विकास का सक्रिय क्षेत्र माना जाता है। यानी जो पूर्वी हिमालयन हॉटस्पॉट है, ये क्षेत्र कैसा है, इस क्षेत्र में जो फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, जो पुष्प वाले पौधे हैं, उनकी कई नई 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 जातियों का विकास होता है। इस क्षेत्र में सक्रिय क्षेत्र माना जाता है क्योंकि यहाँ पर अधिक नई नई जातियों का विकास होता रहता है, क्योंकि इस क्षेत्र में एंजियोस्पर्म की कई आदिम जातियाँ भी अभी पाई जाती हैं। इस क्षेत्र में कई नई जातियाँ विकसित क्यों होती हैं, क्यों सक्रिय रहती हैं? क्योंकि इस क्षेत्र में एंजियोस्पर्म की कई आदिम जातियाँ पाई जाती हैं। आदिम यानी प्रिमिटिव, यानी बहुत पुरानी जातियाँ पाई जाती हैं, जिसके कारण कई नई जातियों के विकास का सक्रिय क्षेत्र इसे माना जाता है। पादप प्रजातियों में समृद्ध होने के कारण इस हॉटस्पॉट वाले क्षेत्र में जंगली जंतुओं की भी बहुलता है, क्योंकि ये पादप प्रजातियों में समृद्ध है, यानी यहाँ पर पादप प्रजातियाँ बहुत सारी पाई जाती हैं, बहुत सारे पौधे पाए जाते हैं, कई प्रकार के पौधे पाए जाते हैं, जिसके कारण इस हॉट स्पॉट वाले क्षेत्र में जंगली जंतु की भी बहुलता है। यानी पादप प्रजातियों के कारण ही यहाँ पर बहुत से जंगली जंतु भी पाए जाते हैं। यहाँ सरीसृप जंतुओं की बहुत सी स्थानिक प्रजातियाँ भी मिलती हैं और जो सरीसृप वर्ग है, इस वर्ग के जो जंतु होते हैं, इन जंतुओं की भी स्थानीय प्रजातियाँ बहुत सी पाई जाती हैं, एंडेमिक स्पीसीज बहुत सी पाई जाती हैं इस हॉटस्पॉट के अंतर्गत या हिमालयन, पूर्वी हिमालयन हॉटस्पॉट के अंतर्गत। फिर दूसरा है paschimi ghat hotspot, western Ghat hotspot। तो यह भारत के पश्चिमी तट के साथ लगभग 1600 किलोमीटर का क्षेत्र है। जो पश्चिमी घाट हॉटस्पॉट है या भारत के पश्चिमी तट जो है उसके साथ का लगभग 1600 किलोमीटर का क्षेत्र होता है। इसमें कर्नाटक, महाराष्ट्र, केरल व तमिलनाडु का तटीय भाग आता है। यानी जो पश्चिमी घाट हॉटस्पॉट है इसके अंतर्गत कर्नाटक, महाराष्ट्र, केरल और तमिलनाडु का तटीय भाग आता है। इसमें समुद्र के किनारे किनारे तथा पहाड़ी क्षेत्रों में सेमी एवरग्रीन जंगल तथा सदाबहार जंगल पाए जाते हैं। यानी जो समुद्र है, समुद्र के किनारे किनारे पर जंगल पाए जाते हैं और जो पहाड़ी क्षेत्र हैं इन क्षेत्रों में भी सेमी एवरग्रीन जंगल और सदाबहार जंगल पाए जाते हैं। साइलेंट वैली, अमाम बलाम रिजर्व जैसे हॉटस्पॉट पश्चिमी घाट के हॉटस्पॉट हैं। साइलेंट वैली और अमाम बलाम ये कहाँ के हॉटस्पॉट हैं? पश्चिमी घाट के हॉटस्पॉट हैं जो भारत में पाए जाते हैं। बता दें कि मेरे चैनल में क्लास नाइन्थ से क्लास ट्वेल्व तक एन बेस biology के लेक्चर वाले वीडियो अपलोडेड हैं। आप लोग अलग अलग क्लास वाइज प्लेलिस्ट मेरे चैनल में बनी हुई है, तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के क्लास नाइन्थ, टेंथ, ट्वेल्व, एलेवन सारे प्लेलिस्ट अलग अलग हैं, वहां जाकर के अपने क्लास का देख सकते हैं वीडियो। ऐसे विद्यार्थी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने जा रहे हैं, किसी भी परीक्षा को देने जा रहे हैं, तो मेरे चैनल में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस अपलोडेड हैं, वो लोग भी प्लेलिस्ट से जाकर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख सकते हैं। छोटी क्लासों से लेकर के नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक के बायोलॉजी के क्वेश्चंस अपलोडेड हैं, उन्हीं उसी में से पूछा जाता है, तो वो लोग भी वहाँ पर जाकर के प्लेलिस्ट से वीडियो को देख सकते हैं।
आशा है आप लोग समझ गए होंगे कि हॉटस्पॉट क्या होते हैं और ये कहाँ कहाँ पर हैं, उनके नाम कौन कौन से हैं।